हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत बहुत अच्छे हैं। तो स्वागत है आप सभी का बैंक एग्जाम क्यूबिकल चैनल पर और मेरा नाम है Shaifali Bansal. इस वीडियो में मैं हम लोग बात करने वाले हैं IBPS PO के फोर्थ Shift के यानी कि फाइनल Shift के एनालिसिस के बारे में, यानी कि पंद्रह अक्टूबर का आज का ये आखिरी आपका एनालिसिस है, ठीक है। उसके बाद कल देंगे आपको एनालिसिस, ठीक है। तो क्या ये फोर्थ Shift हमारी फर्स्ट सेकंड थर्ड Shift से कितनी डिफरेंट रही है, कैसा उसका लेवल आया है, ये मैं आपसे बात करूंगी, ठीक है। ओवरऑल आपके इसमें अटेम्प्ट्स कितने रहने चाहिए थे, आपके कितने अटेम्प्ट्स रहे हैं, प्लीज़ मुझे बताइएगा। जो मैं सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस आपको दूंगी तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आपके अकॉर्डिंग वो एनालिसिस मैच कर रहा है या नहीं, ठीक है। तो आइएगा बिना टाइम वेस्ट करते हुए बात करते हैं। वीडियो में ज़्यादा लंबा नहीं रखूँगी, छोटा सा ही वीडियो होगा पाँच से दस मिनट का, तो पूरा ज़रूर देखिएगा। तो अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो इंग्लिश और क्वांट्स जो है वो बच्चों ने बताया है कि ईजी टू मॉडरेट आपका यहाँ पर उन्होंने कहा है कि ma'am easy to moderate level आया है मैथ्स और इंग्लिश का, ठीक है। ईजी टू मॉडरेट मैथ्स और इंग्लिश का ईजी मिला है और मॉडरेट है रीजनिंग का। यस, थोड़ा सा देखने में ये सुनने में थोड़ा अटपटा है, बट रीजनिंग जो है इस बार मॉडरेट आई है, ठीक है। और ओवरऑल अटेम्प्ट अगर इसमें आपने सिक्सटी से लेके सिक्सटी थ्री के बीच में करे हैं फोर्थ Shift में, then it's good, then it's really good, okay. और सब्जेक्ट वाइज भी मैं आपको बताऊंगी कि सब्जेक्ट वाइज भी आपके कितने अटेम्प्ट्स होने चाहिए थे तो वो ठीक रहेंगे। तो आइएगा बात करते हैं आपसे कि किस Shift में क्या-क्या आपको देखने को मिला है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं रीजनिंग की। तो रीजनिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको जो पज़ल आया है, पज़ल आपको यहाँ पे और डिफरेंट देखने को मिला है। एक मिला है आपको month and date based, although हम लोगों के लिए कोई नया नहीं है, हम लोगों ने ये क्वेश्चंस भी किए हुए हैं, मंथ और डेट वाले तो हमने बहुत सारे किए हैं, ठीक है। उसके बाद फ्लोर बेस्ड आया है, फ्लोर वाला हमें फर्स्ट Shift में भी मिला था, सो ये ठीक है। उसके बाद आपको जो मिला है देखने को वो है सिटिंग। सिटिंग में आ, सिटिंग में आया है एक आपका पैरेलल रो। पैरेलल रो जो है I think third shift में आया था, है ना। और एक लीनियर आया है जिसमें सभी लोग नॉर्थ फेस कर रहे हैं, नॉर्थ फेस वाला आया है। तो ये इसमें दस क्वेश्चंस हैं और इसमें दस क्वेश्चंस हैं, ट्वेंटी क्वेश्चंस यहीं से आए हैं। उसके बाद फोर्थ Shift में भी इनइक्वालिटी रिपीट हुआ है, तो इनइक्वालिटी हमें चारों शिफ्ट्स में देखने को मिला है। इनइक्वालिटी की इसमें तीन क्वेश्चन हम लोगों को देखने को मिले हैं। ओके, ब्लड रिलेशन जो है वो इसमें वापस से आ गया है जो कि थर्ड Shift में मिसिंग था, ठीक है। तो ब्लड रिलेशन के भी हमको तीन क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिले हैं। उसके बाद कोडिंग डिकोडिंग आया है, कोडिंग डिकोडिंग हमें थर्ड Shift में देखने को मिला था, ठीक है ना। और कोडिंग डिकोडिंग के इसमें पांच क्वेश्चंस हम लोगों को देखने को मिले हैं। और उसके बाद है मिसलेनियस। मिसलेनियस मैंने आपको बताया ही है कि मिसलेनियस क्या रहता है, कि पेयर ऑफ वर्ड्स वाले या फॉर्मेशन ऑफ वर्ड्स या ऑड वन आउट, इस तरह से आपके जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मिसलेनियस में देखने को मिल जाते हैं। तो ये हो गए हैं आपके टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चंस। सेम वही पैटर्न है कि वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस कम है यहाँ पर, एक ही टॉपिक से थोड़े से क्वेश्चंस लिए गए हैं ज़्यादा।
ठीक है ना। तो ये है आपका रीजनिंग का एनालिसिस। तो मुझे बताइएगा क्या ये एनालिसिस आपके एनालिसिस से मैच करता है या नहीं, और आपके रीजनिंग में अटैम्प्ट कितने रहे हैं मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो अब हम बात कर लेते हैं कि आपके रीजनिंग में सेफ अटैम्प्ट्स कितने हो सकते हैं। तो अगर मैं रीजनिंग के सेफ अटैम्प्ट्स की बात करूँ तो वो होने चाहिए आपके 26 से 29 तक लेकर आपके सेफ अटैम्प्ट्स हो सकते हैं, ठीक है। देखो ईजी और मॉडरेट डिपेंड करता है कि आपकी प्रिपरेशन कितनी है। बच्चे से हर स्टूडेंट टू स्टूडेंट डिफ़र करता है, किसी का बहुत अच्छा गया है, कुछ कुछ बच्चों के मैसेजेस आए हैं मैम नॉट दैट गुड. अब मुझे नहीं पता ना उस बच्चे की प्रिपरेशन कितनी है। अब किसी का तो 48, 47 अटैम्प्ट भी गया है, किसी का 83 भी अटैम्प्ट गया है, किसी का 76 भी अटैम्प्ट गया है, 79 भी अटैम्प्ट गया है, तो हम नहीं कह सकते हैं। तो ये एक आ, एक मतलब ओवरऑल एनालिसिस आप समझ सकते हैं कि ओवरऑल एनालिसिस है। तो आइएगा बात कर लेते हैं अब आपके क्वांट्स के पर कि क्वांट्स में क्या क्या आपको इस शिफ्ट में देखने को मिला है। तो क्वांट्स में सबसे पहले जो आपको देखने को मिला है वो है डी आई। डी आई इसमें आपका टेबल और वही बार आया है जो कि फर्स्ट शिफ्ट में आया था, ठीक है। इसके 11 क्वेश्चन यहाँ पर हमको देखने को मिले हैं। इसमें भी कैसलेट डी आई नहीं आया है, तो कैसलेट डी आई सिर्फ फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में आया था, थर्ड में और फोर्थ में नहीं देखने को मिला है, ठीक है। इसमें आपका सिंप्लीफिकेशन आया है जो कि अभी तक किसी भी शिफ्ट में नहीं आया था, ठीक है। आ, सात क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिले हैं, ठीक है। उसके बाद अरिथमेटिक आया है, अरिथमेटिक के यहाँ पर आपको तेरह क्वेश्चन देखने को मिले हैं। भाई ये तो बढ़ते जा रहे हैं, पहले दस आए थे, फिर नौ हुए, फिर ग्यारह हुए और अब तेरह हो गए हैं। और इसके बाद आपके क्वाड्रेटिक इक्वेशन आए हैं, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के आपके क्वेश्चन आए हैं चार, ठीक है। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आपकी क्या क्या पैटर्न है, चार तरह के क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को मिले हैं, पैंतीस क्वेश्चन यहाँ पर हो गए हैं, ठीक है। तो अब अगर मैं इसके भी सेफ अटेम्प्ट्स की बात करूँ तो अगर क्वांट्स में आपका जो लेवल है वो कह बच्चे कह रहे हैं कि मैडम ईजी टू मॉडरेट रहा है, तो अगर आपके तेईस से लेकर पच्चीस तक अटेम्प्ट हैं तो देन इट्स गुड, ठीक है ना। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल दिया कि साठ से लेकर तिरसठ तक अगर आपके अटेम्प्ट्स आए हैं इस फोर्थ शिफ्ट में देन इट्स गुड. तो उसके अकॉर्डिंगली अगर क्वांट्स में आपने तेईस से पच्चीस अटेम्प्ट किए हैं देन इट्स गुड. बस बशर्ते आपकी एक्यूरेसी जो है वो हंड्रेड परसेंट रहे, ये प्लीज़ मैटर करती है हमें बहुत ज़्यादा। उसके बाद बात कर लेते हैं कि आपके इंग्लिश सेक्शन में आपको क्या देखने को मिला है, ठीक है। आइए जी इंग्लिश पर बात करते हैं हम लोग। तो अब इंग्लिश में क्या क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। इंग्लिश में वही आपका एक आरसी जो आता है, ठीक है। यहाँ पर भी बच्चे मुझे टॉपिक नहीं बता पाए हैं, तो अगर आपको टॉपिक पता है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएं, ठीक है। नाइन क्वेश्चंस आए हैं। उसके बाद वर्ड स्वैप आया है आपका, ठीक है, वो, वो उसके क्वेश्चंस आए हैं पाँच। उसके बाद पैराजम्बल आया है, पैराजम्बल के आए हैं पाँच क्वेश्चंस, ठीक है। उसके बाद जो हमें यहाँ देखने को मिला है वो है एरर स्पॉटिंग, तो एरर स्पॉट के आपके क्वेश्चंस आए हैं पाँच। उसके बाद सेंटेंस रीअरेंजमेंट आया है, जो मेरे ख्याल से हर शिफ्ट में आपको देखने को मिला ही मिला है, एक ये और एक एरर वाला, है ना। तो इसके क्वेश्चन एक आया है, बाकियों में और ज़्यादा आए थे शायद से। एक फ्रेजल रिप्लेसमेंट आया है आपका, ठीक है, वो दो क्वेश्चंस आए हैं और एक डबल फिलर आया है। इसमें डबल फिलर दो क्वेश्चंस हम लोगों को देखने को मिले हैं डबल फिलर्स की, शायद पिछली वाली शिफ्ट में ज़्यादा थे, नहीं इसमें तीन डबल फिलर्स आए हैं, सॉरी। तो टोटल ये हो गए हैं आपके थर्टी क्वेश्चंस। आप बताइएगा कि आपके अकॉर्डिंग भी यही सेम एनालिसिस है या कुछ ऊपर नीचे है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बात कर लेते हैं कि इसमें आपके सेफ अटेम्प्ट्स क्या होने चाहिए थे इंग्लिश में। तो इंग्लिश में आपके सेफ अटेम्प्ट्स हो सकते हैं सत्रह से लेकर बीस तक, जो मैंने आपको ओवरऑल बताया उसके अकॉर्डिंगली कि साठ से तिरसठ के बीच में। तो उसके अकॉर्डिंगली अगर आपके इंग्लिश में सत्रह से बीस के बीच में अगर आपके मार्क्स आए हैं देन इट्स गुड, ओके. बस हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी होनी चाहिए, ये ज़रूर देख लीजिएगा कि आपको क्या लगता है कि आपके कितने क्वेश्चंस ठीक हैं। ओके, तो आई होप आपको ये एनालिसिस सही लगा हो और आपके एनालिसिस से मैच करता हो। तो हमें कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा कि आपके अटेम्प्ट्स कितने रहे, ठीक है, आपके अटेम्प्ट्स कितने रहे ये हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। टॉपिक सब्जेक्ट वाइज क्या रहा, ठीक है, सब्जेक्ट वाइज भी बताइएगा, ओवरऑल भी बताइएगा, ठीक है, आपने टोटल कितने अटेम्प्ट किए ये हमें बताइएगा। और उसके बाद आपके अकॉर्डिंग एग्ज़ाम का लेवल क्या था वो हमें ज़रूर बताइएगा, आपको क्या लगता है, ठीक है। तो ये बातें हमें ज़रूर बताइएगा। और अगर कुछ एनालिसिस आपको लगता है कि कुछ डिफरेंस है तो वो हमें ज़रूर बताइएगा। और नेक्स्ट वीडियो आप लोग किस चीज़ पर चाहते हैं ये भी आप हमें बता, बता सकते हैं कि रीजनिंग को लेकर आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है वो हमें बता सकते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में, हम ज़रूर उसको फुलफिल करने की कोशिश करेंगे इसी चैनल पर। तो वीडियो को लाइक प्लीज़ ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ठीक है। मिलते हैं आप लोगों से तब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and have a good day.